नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Rasoi Seema ki में। आज Rasoi Seema ki में बन रहे हैं Potato wedge. इन्हें आप स्टार्टर में सर्व कर सकते हैं और इनको आप चाय के साथ खा सकते हैं। चलिए तो फिर Potato wedge बना लेते हैं। और Potato wedge बनाने के लिए मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। आलूओं को मैंने बढ़िया से धुल के साफ कर लिया है। अब इनको हम काट लेंगे। चलिए तो फिर इनको कैसा काटना है मैं आपको एक दिखाती हूँ काट के। एक आलू उठाएँगे और बीच से काट लेंगे। पहले हम बीच से दो पार्ट कर लेंगे इसके। अब एक हिस्से को साइड हटाएँगे और एक को हम बीच से काटेंगे। इस हिस्से को भी बीच से काट लेंगे और फिर इसमें से दो हो जाएँगे ना, उनके भी हम चार टुकड़े कर लेंगे बीच से काट काट के। तो बस एक आलू के हमको आठ टुकड़े करना है। ऐसे ही हम सारे आलूओं को काट के तैयार कर लेंगे। इस recipe में आलू को छीलते नहीं है। अगर आपको छिलका ना पसंद हो तो आप इसे हटा सकते हैं। मैंने सारे आलूओं को काट लिया है। अब चलिए इन्हें बॉईल कर लेते हैं। इन्हें बॉईल करने के लिए मैंने पहले से एक पैन में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था और ये बढ़िया से बॉईल हो गया है। इसमें अच्छे से बबल आ रहे हैं। इसी समय हम इसमें एक चम्मच भर के नमक डालेंगे। नमक से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है अगर हम इन्हें बॉईल करते हुए नमक डाल देते हैं तो। पानी अच्छा गर्म है तो आलू डालते समय हीट को हम कम कर देंगे और आलूओं को बढ़िया से डालेंगे। छींटे इनके ऊपर ना आए तो धीरे धीरे ही आलू डालेंगे हम इसमें। मैंने बढ़िया से सारे आलूओं को इसमें डाल दिया है। अब इसे हम ढक्कन ढक के पाँच मिनट तक पकाएँगे, सिर्फ पाँच मिनट तक। और आगे मैं आपको बता दूँगी कितना पकाना है। चलिए तो फिर आलूओं को पकते हुए चार से पाँच मिनट के करीब हो गए हैं तो इनको अब हम चेक कर लेंगे। देखने से तो आलू लगने लगे हैं कि ये पक गए हैं, लेकिन फिर भी हम इनको चेक करेंगे। तो एक आलू को उठाएँगे हम। इस टाइम मैंने फ्लेम को लो रखा है। अब इसमें हम एक चाकू चुभा के देखेंगे तो थोड़ा सा हमने चाकू चुभाया आलू में, ये बढ़िया से चुभ गया है तो आलू पक गए। गैस को बंद करेंगे, यहीं पे इसका सारा पानी निकाल देंगे। आलूओं का सारा पानी मैंने निकाल दिया है। अब इनको ठंडा होने के लिए हम एक बड़ी प्लेट में फैला देंगे। आलू सत्तर परसेंट तक कुक हैं, इसलिए हम थोड़े इन्हें हल्के हाथ से फैलाएँगे क्योंकि थोड़े ये टूट सकते हैं, इसलिए हम इन्हें हल्के हाथ से फैला लेंगे। इस recipe में हम सिर्फ आलूओं को ठंडा करेंगे, ज़्यादा देर रखना नहीं है इनको, सिर्फ ठंडा ही करना है हमको। आलू बढ़िया से ठंडे हो गए हैं तो अब इन्हें हम एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इन आलूओं में अब हम दो चम्मच भर के कॉर्नफ्लावर डालेंगे और इन्हें आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। यहीं पे दो चम्मच भर के कॉर्नफ्लावर डाला है हमने। ये कॉर्नफ्लावर डाल लें, बढ़िया से मिला लें और आप इनको स्टोर करके रख लें। इनको रखना कैसे है, एयर टाइट पॉलीथिन में रखें और फ्रीजर में रख दें। जब आपका मन करे कुछ मसाले मिलाएं, जो मैं मसाले मिला रही हूँ वो मसाले मिलाएं और फ्राई करके खा लें। थोड़ा सा मैंने काली मिर्ची का पाउडर डाला है, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाला है कश्मीरी अच्छे कलर के लिए। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और नमक हमने पहले ही भी डाला है इसलिए थोड़ा कम ही नमक डालेंगे। अब अच्छे से इन्हें मिक्स कर लेंगे। कॉर्नफ्लावर और मसाले इन पर बढ़िया से कोट हो गए हैं तो अब इनको निकाल कर हम एक प्लेट में रख लेंगे।
इन्हें हम ऊपर ऊपर से उठा लेंगे और बाकी जो एक्स्ट्रा कॉर्नफ्लावर है उसे नीचे रहने देंगे। मैंने सारे potato wedge को दूसरी प्लेट में रख लिया है और ये देखिए कितना सारा कॉर्नफ्लावर हमारे बाउल में बच गया है। इस कॉर्नफ्लावर को वेस्ट नहीं करेंगे, इसी से हम potato wedge के लिए स्लरी तैयार करेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे हम और इसी से स्लरी तैयार करेंगे। तो ये देखिए मुझसे थोड़ा ज़्यादा ही पानी डल गया है, तो अब मैं इसमें एक चम्मच भर के कॉर्नफ्लावर और डाल लूँगी। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर ना हो या आप और डालना ना चाहें तो इसकी जगह पर आप मैदा भी डाल सकते हैं एक चम्मच। मैंने बढ़िया से कॉर्नफ्लावर को मिला लिया है और ये देखिए स्लरी हमको बिल्कुल ऐसी चाहिए, पतली, इसे हमें ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। इधर मैंने एक कढ़ाई में ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है इनको फ्राई करने के लिए। अब potato wedge को बढ़िया से हम इस स्लरी में डिप कर लेंगे, अच्छे से डिप करेंगे, सारे पटेटो पर बढ़िया से स्लरी लग जाए। एक एक करके हम जितने आएँगे उतने potato wedge को कढ़ाई में डाल देंगे। Potato wedge को डालते समय मैंने फ्लेम को हाई रखा है, हाई फ्लेम पर पकाएँगे हम डालते समय इनको। थोड़ा सा इनके ऊपर एक लेयर सी बन जाए ना, उसके बाद में हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। इससे क्या होता है, ये potato wedge अपने अंदर ऑयल को अब्जॉर्ब नहीं करते। इनको हम उलटते पलटते फ्राई कर लेंगे। ये थोड़े से आपस में चिपक से गए हैं ना, इन्हें करची की हेल्प से हम निकालते जाएँगे और इनको फ्राई करते जाएँगे। मैंने इन्हें थोड़े जल्दी से डाल दिए, एक के बाद एक, इसलिए ये आपस में चिपक गए। आप तो थोड़ा एक पक जाए ना, उसके बाद में थोड़ी थोड़ी देर से डालेंगे ना, तब तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे। जब मैंने potato wedge को फ्राई करने के लिए डाला था ना कढ़ाई में, तब हीट को मैंने हाई रखा था और अब मैंने हीट को मीडियम कर दिया है। मीडियम फ्लेम पर ही हम इन्हें फ्राई कर रहे हैं। चलिए तो फिर हमारे potato wedge बहुत बढ़िया से पक गए हैं, इनको अब हम निकाल लेंगे। इनमें हमने जो कश्मीरी लाल मिर्ची का इस्तेमाल किया था ना, उनसे इनका कलर तो बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा आया है। मुझे potato wedge को फ्राई करते हुए आठ से नौ मिनट करीब लगे हैं। चलिए तो फिर तैयार हैं हमारे बहुत ज़्यादा सुपर टेस्टी लगने वाले potato wedge. इनको मैंने टमाटो सॉस के साथ सर्व किया है, ये बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं इसके साथ में। तो फिर तैयार है हमारी सभी को पसंद आने वाली recipe, बच्चों से लेके बड़ों तक। अगर आपको मेरे potato wedge की recipe पसंद आई हो ना, तो पहले आप इसे बनाकर देखें, फिर मेरी वीडियो को LIKE करें और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल बिल्कुल ना भूलें। Thank you.